हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी और कैसी चल रही है आप लोगों की तैयारी। और देखिए आज हमारा जो क्लास इलेवेंथ business studies का जो सिलेबस हमने स्टार्ट किया था, और जैसे कि मैंने आप लोगों को कहा था 20-25 दिन के अंदर हम अपना सिलेबस उसको कंप्लीट करेंगे, तो फाइनली आज इस वीडियो के साथ हमारा जो क्लास इलेवेंथ business studies का जो सिलेबस है वो कंप्लीट हो जाएगा। आज हमारा जो लास्ट चैप्टर है जो कि इंटरनेशनल बिजनेस, इस पर हम आ चुके हैं और इसके पर भी आपकी एक वीडियो ऑलरेडी आपकी अपलोड हो चुकी है। तो आज पार्ट सेकंड है और जिसके साथ ही इसी पार्ट के साथ ही आपका ये चैप्टर आपका कंप्लीट हो जाएगा और सिलेबस भी कंप्लीट हो जाएगा। और उसके बाद फिर business studies के जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उनको हम डिस्कस करेंगे जो हमारी आने वाली वीडियो होंगी उनमें। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। तो देखिए इंटरनेशनल बिजनेस हमने किया था, हमने बात की थी कि भाई इंटरनेशनल बिजनेस का मतलब क्या है, कि इंटरनेशनल बिजनेस हम किसको कहेंगे कि जब हम बाइंग और सेलिंग करते हैं गुड्स या सर्विसेज की beyond the geographical limit of a country, एक कंट्री की जो जियोग्राफिकल लिमिट है उसके बियॉन्ड जाके, उसके परे जाकर जब हम गुड्स या फिर सर्विसेज है उसके परचेज या उसकी सेल करते हैं तो वह हमारा इंटरनेशनल बिजनेस कहलाएगा। या फिर हम बोल सकते हैं जब ट्रेड ले, प्लेस करेगा बिटवीन टू कंट्रीज, ठीक है, when trade take place between two countries, जब दो कंट्री, ठीक है, जब दो कंट्री लेन देन करेगी, बाइंग और सेलिंग करेंगी गुड्स और सर्विसेज का, तो उसको हम कहेंगे इंटरनेशनल बिजनेस। तो हमने कहा था कि भाई किस तरह से हम इंटरनेशनल बिजनेस वो कर सकते हैं, या तो हम एक्सपोर्ट कर सकते हैं या फिर इंपोर्ट कर सकते हैं या फिर एंटरपोर्ट हम कर सकते हैं। तो इससे लास्ट वीडियो में हमने पिछली जो प्रीवियस वीडियो थी उसमें हमने बात की थी एक्सपोर्ट की, कि एक्सपोर्ट बेसिकली क्या है और एक्सपोर्ट का प्रोसीजर क्या है। और आज की वीडियो में हम बात करेंगे इंपोर्ट क्या है और इंपोर्ट जो इंपोर्ट है उसके प्रोसीजर क्या है, बेसिकली क्या क्या स्टेप हमारे इंपोर्ट के रहने वाले हैं। तो एक्सपोर्ट के जो हमने स्टेप किए हैं ना, अगर आपने एक्सपोर्ट के स्टेप थे 17, अगर उनको आपने अच्छे से कर लिया ना तो ये इंपोर्ट के स्टेप करने में बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आएगी। और इसके जो स्टेप है वे यहाँ पे कम है, 10 ही स्टेप है, ठीक है। लेकिन कुछ ना कुछ ये आपके जो एक्सपोर्ट के स्टेप है उसी से रिलेट है। उससे रिलेट क्यों है? क्योंकि भाई देखिए इंपोर्ट और एक्सपोर्ट करने का मतलब क्या है, अगर मैं इंपोर्ट करूंगी तो फिर जिस बंदे जहां से मैं इंपोर्ट करूंगी तो उसके लिए वो क्या हो जाएगा, एक्सपोर्ट हो जाएगा ना। मैं तो इंपोर्ट कर रही हूँ बट जो दूसरी कंट्री है जहां से मेरे पास माल आएगा उस कंट्री के लिए तो एक्सपोर्ट होगा। तो कुछ ना कुछ डॉक्यूमेंट होंगे जो सेम होंगे। तो इस वजह से अगर आपने एक्सपोर्ट प्रोसीजर अच्छे से किया तो ये तो आपको बिल्कुल बहुत ईजी लगेगा। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं हम इंपोर्ट की। तो इंपोर्ट का बेसिकली मतलब क्या है, इंपोर्ट या फिर इंपोर्ट ट्रेड हम किसको कहेंगे, buying and the selling, buying the goods from another country, ठीक है। जब हम दूसरी कंट्री से सामान खरीदते हैं, जैसे इंडिया है, इंडिया पाकिस्तान से सामान खरीदता है या फिर चाइना से सामान खरीदता है, तो यह बेसिकली क्या कहलाएगा, इंपोर्ट कहलाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे मीनिंग क्या है, buying the goods from the another country. अब हम बात करेंगे जो मेन हमारा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इंपोर्ट प्रोसीजर। तो इंपोर्ट का क्या क्या प्रोसीजर रहने वाला है, तो टोटल 10 स्टेप है, आपको सीक्वेंस में इनको याद करना है। तो इनको याद करने की जरूरत नहीं, बस आप इसको समझ लिए। अगर आपने इसको समझ लिया ना तो सीक्वेंस फिर अपने आप ही बनेगी, ठीक है।
तो चलिए फिर देखिए फर्स्ट स्टेप क्या है। अगर आप इंपोर्ट करना चाहते हो, फॉर एग्जांपल मैं इंपोर्टर हूँ, मुझे इंपोर्ट करना है, दूसरी कंट्री से सामान मुझे मंगाना है, तो मैं अपने अकॉर्डिंग आपको बताऊंगी। तो मेरा फर्स्ट स्टेप क्या रहेगा, फर्स्ट स्टेप रहेगा ट्रेड इंक्वायरी। ट्रेड इंक्वायरी, देखिए हमने एक्सपोर्ट प्रोसीजर किया था, उसमें भी बेसिकली हमारा क्या था, रिसिप्ट ऑफ द इंक्वायरी था, ठीक है, और फिर उसके बाद कोटेशन थी, वो एक्सपोर्टर ने सेंड की थी। तो सेम हमारा ट्रेड इंक्वायरी का मतलब क्या है, देखिए मैं इंपोर्टर हूँ तो भी मैं ट्रेड इंक्वायरी करूंगी, इट मीन्स मैं देखूंगी कि भी जो सामान मुझे चाहिए, जो प्रोडक्ट मुझे चाहिए, जो प्रोडक्ट मैं दूसरे देश से, दूसरी कंट्री से मंगाना चाहती हूँ, तो भाई उसकी सप्लाई कौन करता है, ठीक है, कौन कौन से एक्सपोर्टर है जो कि उस प्रोडक्ट की क्या करती है सप्लाई। तो जो हमारी ट्रेड डायरेक्टरीज है, ट्रेड एसोसिएशन है, इसके थ्रू यहाँ पे मैं ट्रेड इंक्वायरी करूंगी, मैं चेक करूंगी कि भी कौन कौन से एक्सपोर्टर है भाई जो मुझे ये सामान दे सकते हैं। तो जो मैंने ट्रेड इंक्वायरी की है, इन द सेम वे वहाँ पे जो एक्सपोर्टर है वे वहाँ पे रिसीव करते हैं इंक्वायरी, ठीक है। अब उनको पता चलता है कि भी हाँ ये इंपोर्टर है और इसने <clears throat> इस तरह से ये, ये प्रोडक्ट इसको चाहिए, इस क्वालिटी का चाहिए, इस प्राइस पर चाहिए। तो फिर वे क्या करते हैं, वे कोटेशन सेंड करते हैं एक्सपोर्टर। अब मैंने ट्रेड इंक्वायरी की, मैंने देखा ये एक्सपोर्टर है भाई, उनके पास मैंने भेजी, तो फिर अब वे मुझे क्या करेंगे, कोटेशन मेरे पास भेजेंगे। कोटेशन मीन्स जो उन्होंने वो एक प्रोफॉर्मा इनवॉइस भेजेंगे कि भाई हम हैं, हम ये ये प्रोडक्ट है जो हम बनाते हैं, जो प्रोडक्ट आपको चाहिए भाई हम बनाते हैं, इस क्वालिटी का है, इस साइज का है, इस प्राइस पे है। अब फिर बाद में मैं क्या करूँगी, जैसे दस पंद्रह एक्सपोर्टर है, ठीक है, आ, उनकी जो उनके वहाँ से मेरे पास कोटेशन आई, तो अब मैं वहाँ से फिर सिलेक्ट करूँगी कि भी मुझे, मैं किससे सेटिस्फाइड हूँ, किसका मुझे सही लगा। तो फर्स्ट मेरा क्या हुआ, मैंने ट्रेड इंक्वायरी की, क्या, through the trade directories and trade association. Second step क्या होगा, procurement of the import licence. जिस तरह से हमने एक्सपोर्ट किया था, एक्सपोर्ट करो या फिर आप इंपोर्ट करो, अगर मैं इंडिया की बात करती हूँ स्पेशली, तो भाई एक्सपोर्ट के लिए भी और इंपोर्ट करने के लिए भी आपके पास से लाइसेंस होना जरूरी है। तो भाई अब मैंने ये तो सोच लिया कि भाई हाँ मुझे इंपोर्ट करना है, मुझे ये सामान चाहिए और मुझे इंपोर्ट करना है। तो पहले तो मैंने ट्रेड इंक्वायरी कर ली, देख लिया कि भाई कौन कौन सा एक्सपोर्टर है। अब भाई जब मुझे इंपोर्ट करना ही है तो भी रिक्वायरमेंट है कि भाई इंपोर्ट लाइसेंस चाहिए, तो मुझे इंपोर्ट लाइसेंस है वो लेना पड़ेगा। और जैसे कि हमने एक्सपोर्ट प्रोसीजर में किया था, यहाँ पे बेसिकली आपको एक कोड लेना होगा, इंपोर्ट एक्सपोर्ट कोड हम उसको बोलते हैं, ठीक है। इंपोर्ट एक्सपोर्ट कोड है वो आपको लेना पड़ेगा। एक जो रीजनल अथॉरिटी है, ठीक है, regional import export licence authority है, वहां से आपको बेसिकली क्या करना पड़ेगा, एक जो कोड है वो लेना होगा। उसके बाद अब देखिए आपने कोड भी ले लिया, आपके पास लाइसेंस आ चुका है कि भी आप इंपोर्ट कर सकते हो। अब जब आप इंपोर्ट करोगे, ठीक है, तो फ्री में तो होगा नहीं, आपको पैसे देने होंगे। अच्छा, अब मैं इंडिया से हूँ, ठीक है, तो अब अगर मैं दूसरे देश से मंगाऊंगी सामान तो भाई वहाँ तो सेम करेंसी नहीं फॉलो होगी ना, रुपीज़ में तो मैं पेमेंट नहीं कर सकती ना, या तो भाई उस कंट्री के वहाँ पे जो करेंसी है उसी में मुझे फॉलो, वही मुझे देनी पड़ेगी, ठीक है। अदरवाइज जो भी आपकी इंटरनेशनल है, जैसे डॉलर में मैं पेमेंट करूंगी, वो डिपेंड करेगा कंट्री टू कंट्री भी उसको कैसे, आ, किस करेंसी में यहाँ पे पेमेंट चाहिए। तो इसके लिए मुझे क्या करना होगा, थर्ड स्टेप मेरा क्या होगा, ऑब्टेनिंग द फॉरेन एक्सचेंज भी, जो फॉरेन एक्सचेंज है उसकी मैं अरेंजमेंट करूंगी आरबीआई के पास जाके, और वहाँ पे कि भी मुझे इंपोर्ट करना है और जिस भी कंट्री से मुझे इंपोर्ट करना है तो उसका जो भी फॉरेन एक्सचेंज है उसको मैं क्या करूँगी, ऑब्टेन करूँगी। तो फर्स्ट स्टेप क्या था, पहले मैंने ट्रेड इंक्वायरी भेज दी, ठीक है, चेक किया मैंने किस किस के पास मेरा सामान मिलेगा। उसके बाद भी मुझे इंपोर्ट करना है तो मुझे इंपोर्ट लाइसेंस चाहिए, तो वो ऑब्टेन मैंने कर लिया। अभी इंपोर्ट करूंगी तो भी पैसे भी मुझे देने पड़ेंगे, ठीक है, लेकिन अपनी करेंसी में तो मैं दे नहीं सकती, इसलिए मुझे फॉरेन एक्सचेंज अरेंज करना पड़ेगा, ऑब्टेन करना पड़ेगा। तीन स्टेप हुए। उसके बाद फोर्थ स्टेप देखिए, प्लेसिंग द ऑर्डर और इंडेंट, ठीक है। अब आप सारे काम मेरे हो चुके हैं और अब मैंने फॉरेन एक्सचेंज है वो भी, भी उसकी भी अरेंजमेंट कर ली है। और उसके बाद अब म-, मैं क्या करूंगी, जो ऑर्डर है ना मेरा वो मैं प्लेस कर दूंगी, ठीक है। अब मैं जो एक्सपोर्टर है उसके पास भेज दूंगी कि भाई हाँ मुझे ये ये वाला सामान चाहिए, इतनी क्वांटिटी में चाहिए, इ-, इस स्टैंडर्ड का चाहिए, ये साइज रहेगी, ये शेप रहेगी, तो जो भी इतने टाइम के अंदर। तो यहाँ पे जो बेसिकली जो ऑर्डर है वो मैं क्या करूंगी, प्लेस करूंगी। But obtaining the letter of credit, five, fifth step क्या होगा, obtaining the letter of credit. अब मैंने ऑर्डर तो कर दिया प्लेस, ठीक है, ऑर्डर तो मैंने भेज दिया, लेकिन वहीं पे जो एक्सपोर्टर है उसको डाउट है कि भाई आ, अब इसने मुझे ऑर्डर तो दे दिया और मैं इसको सामान बना के भी भेज दूंगा, ठीक है, मैंने ऑर्डर तो दे दिया है, आ, लेकिन उसको डाउट है एक्सपोर्टर को, ठीक है, दूसरे, दूसरी कंट्री से जो मैं सामान मंगा रही हूँ, तो भी उस पर्सन को डाउट है कि भी पता नहीं मैं पेमेंट करूँ या ना करूँ, कभी मैं पेमेंट ही ना करूँ और इतना बड़ा ऑर्डर उसने मुझे दे दिया है। तो भाई अब मैं क्या करूँगी, यहाँ पे जो लेटर ऑफ क्रेडिट है, ठीक है, तो एक लेटर ऑफ क्रेडिट है <clears throat> वो मैं एक्सपोर्टर को सेंड करूंगी। जो लेटर ऑफ क्रेडिट बेसिकली क्या है, जो इंपोर्टर है उसकी क्रेडिट वर्दीनेस की, हाँ भाई ये पेमेंट कर देगा, ये जो सामान मंगा रहा है ना इसकी पेमेंट कर देगा। तो मैं अपना बैंक है उससे कहूंगी, फिर मेरा जो बैंक है वो एक लेटर ऑफ क्रेडिट उसके बैंक को या फिर जो एक्सपोर्टर उसके पास सेंड करेगा, और जिससे कि उसको एक विश्वास होगा कि भाई हाँ आ, ये क्या करेगा, मेरी पेमेंट कर देगा। तो फिफ्थ स्टेप मेरा क्या होगा, obtaining the letter of credit. अब उसके बाद अरेंजिंग द फाइनेंस, ठीक है, अभी लेटर ऑफ क्रेडिट भी मैंने यहाँ पे, अ, हो चुका है मेरा, ठीक है, अ, ऑर्डर भी मैंने दे दिया है, सारे काम हो चुके हैं, एक्सपोर्टर ने वहाँ पे तैयारी कर दी है सामान बनाने की भी, भेजने की, ठीक है। तो भाई फाइनली मुझे पैसा तो देना पड़ेगा ना, तो अब मैं यहाँ पे क्या करूँगी, जो फाइनेंस है, ठीक है, फाइनेंस है उसको क्या करूंगी, अरेंज करूंगी। अब मैंने फाइनेंस है उसको भी अरेंज कर दिया। तो सेवन्थ स्टेप क्या होगा, receipt of the shipment advice. Shipment advice का मतलब क्या है कि भाई अब वो क्या करेगा, जो एक्सपोर्टर है, ठीक है, उसने सामान बना लिया और अब उसने सामान उसको लोड कर दिया। तो लोड करने के बाद after loading the goods on the vessel, vessel में उसने सामान लोड कर दिया, वो लोड करने के बाद the exporter provide the shipment advice, जो एक्सपोर्टर है वो प्रोवाइड करेगा shipment advice to the importer को, विच कंटेंट शिप, जो शिपमेंट एडवाइस है इसका मतलब क्या है, अभी उसके अंदर इंफॉर्मेशन होगी किसके रिगार्डिंग, शिप, शिपमेंट के रिगार्डिंग, जैसे कि भी इनवॉइस नंबर क्या है, बिल ऑफ लेडिंग है, name and the number of vessel है। तो ये सारी की सारी इंफॉर्मेशन है। अब जो एक्सपोर्टर है अभी उसने सामान भेज दिया, तो लोड करने के बाद भी वो सारी की सारी इंफॉर्मेशन है, बिल ऑफ लेडिंग है, इनवॉइस नंबर क्या है, ठीक है, किस वेसल में सामान रखा है, ये सब पूरी डिटेल है, वो किसको सेंड करेगा, जो इम्पोर्टर है उसको। इसी को बेसिकली बोलते हैं receipt of the shipment advice. अब ये हो गया। अब उसके बाद क्या होगा, retirement of the import document, import, uh, which the exporter submit to his banker. देखिए अब ये सामान वहाँ से एक्सपोर्टर ने सामान भेज दिया, ठीक है, उसने शिपमेंट एडवाइस भी यहाँ पे भेज दिया, मीन्स सारी इंफॉर्मेशन दे दिया। अब यहाँ पे नेक्स्ट स्टेप क्या हुआ, retirement of the import document. अब जो एक्सपोर्टर है, ठीक है, हमने जो एक्सपोर्ट प्रोसीजर किया था तो हमने उसमें बात की थी कि भाई कितने सारे डॉक्यूमेंट है जो एक एक्सपोर्टर है उसको तैयार करने पड़ते हैं, और वे जो सारे के सारे डॉक्यूमेंट है वे किसको सेंड करता है, वो जो इम्पोर्टर है। और लेकिन वो किस शर्त पर उसको सेंड करता है कि भाई जो इम्पोर्टर है ना उसको क्या करना पड़ेगा, has to accept the bill of exchange. तो उसके पास दो ऑप्शन है जो इम्पोर्टर है कि भाई या तो एट साइट कि भाई उसको जैसे वो पेमेंट दे तो उसको जो ये डॉक्यूमेंट है ना उसको हैंड ओवर कर दो इम्पोर्टर को, ठीक है, या फिर वो एक यहाँ पे एक्सेप्टेंस दे कि भाई दो तीन महीने के बाद वो पेमेंट देगा और उसके बाद ही उसको क्या करने हैं, डॉक्यूमेंट है वो सब, अ, हैंड ओवर करने हैं, ठीक है, इंपोर्टर को। तो यहाँ पे बेसिकली वही हुआ, रिटायरमेंट हुई जो इंपोर्ट डॉक्यूमेंट है, जो भी डॉक्यूमेंट आए ना उसकी रिटायरमेंट मीन्स वे जो डॉक्यूमेंट है ना इंपोर्टर ने ले लिए है, ठीक है, जो एक्सपोर्टर ने जो डॉक्यूमेंट भेजे थे वे सारे उसने ले लिए हैं, तो इसी को हम बोलते हैं रिटायरमेंट ऑफ इंपोर्ट डॉक्यूमेंट। तो ये जो आपका, अ, वहाँ पे लास्ट स्टेप था ना, लास्ट स्टेप कौन सा था, सेवनटीन स्टेप था आपका एक्सपोर्ट प्रोसीजर में। तो वे जो भी डॉक्यूमेंट है, ठीक है, वे यहाँ पे उनकी रिटायरमेंट हो चुकी है। उसके बाद अराइवल ऑफ द गुड्स, तो फाइनली जो गुड्स है, ठीक है, अब उसके पास वे डॉक्यूमेंट भी आ चुके हैं और जो गुड्स है उनका भी अराइवल हो चुका, मीन्स गुड्स है जो वो मेरी कंट्री में आ चुके हैं। तो यहाँ पे when the goods reached the importer country, जो इंपोर्टर कंट्री, अभी मैं थी ना इस क्वेश्चन में इंपोर्टर थी मैं, तो अभी मेरी कंट्री मीन्स इंडिया, यहाँ पे इंपोर्टर कंट्री में गुड्स आ चुके हैं। Captain of the ship inform the dock officer, जो डॉक ऑफिसर है उसको जो, अ, शिप का जो कैप्टन होगा वो इन्फॉर्म करेगा कि भाई जो गुड्स है वो आ चुके हैं, and instruct him to receive and record the detail on the document called the import general manifest. और वो उसको इंस्ट्रक्ट, अ, जो डॉक ऑफिसर है, ठीक है, उसको इंस्ट्रक्शन देगा कि भाई वो रिसीव कर ले गुड्स को, और इसी के साथ ही भी, अ, जो डॉक्यूमेंट है एक जिसको कि हम बोलते हैं इंपोर्ट जनरल मैनिफेस्ट, उसमें उस डॉक्यूमेंट में जो भी डिटेल है वो सारी की सारी क्या करे, रिकॉर्ड करे। उसके बाद जो डॉक अथॉरिटीज है ऑल्सो इन्फॉर्म द इंपोर्टर, अब वो बाद में फिर क्या करेंगे, जो इंपोर्टर है उसको भी इन्फॉर्म कर देंगे कि भाई आपका सामान आ चुका है अबाउट द सेम, ठीक है, इसके बारे में कि भाई आपका सामान आ चुका है, हमने सारी इंफॉर्मेशन है, सारी डिटेल उसको रिकॉर्ड कर लिया है। उसके बाद ही prepare a document called the bill of entry and submit to the custom officer. अब वो क्या करेंगे, अब वह क्या करेगा, एक डॉक्यूमेंट है बिल ऑफ एंट्री, ठीक है, उसको प्रिपेयर करेंगे और उस जो डॉक्यूमेंट को किसके पास सबमिट कराएँगे? कस्टम ऑफिसर के पास। किसके लिए? To get the custom clearance, क्योंकि हमें कस्टम क्लियरेंस है वो लेने के लिए एक हम यहाँ पे डॉक्यूमेंट है बिल ऑफ एंट्री, वो प्रिपेयर करेंगे और उसको हम सबमिट करा देंगे कस्टम ऑफिसर्स के पास, ठीक, ठीक है। तो लास्ट स्टेप अब हमारा क्या हो जाएगा, custom clearance. The custom officer carefully assess the bill of entry. अब जो हमने बिल ऑफ एंट्री जो डॉक्यूमेंट हमने प्रिपेयर किया, तो अब जो कस्टम ऑफिसर को हमने वो डॉक्यूमेंट है वो सबमिट कराया, तो अब जो कस्टम ऑफिसर है अब उस डॉक्यूमेंट को क्या करेगा, केयरफुली असेस करेगा, उसकी देखेगा उसको अच्छे से ध्यान से, and calculate the amount of the custom duty to be paid. और फिर वो यहाँ पे कैलकुलेट करेगा कि भाई अब मुझे कितनी कस्टम ड्यूटी है वो पे करनी है, ठीक है। Bill of entry is given to the appraise officer, और फिर जो वो डॉक्यूमेंट है बिल ऑफ एंट्री वो किसको दे दिया जाएगा, अप्रेज ऑफिसर को, हु इंस्पेक्ट द गुड्स। वो क्या करेगा, जो गुड्स है उसको इंस्पेक्ट करेगा। इफ गॉट सेटिस्फाइड, अगर वह भी सेटिस्फाइड है, then bill is return to the importer of the custom payments. Custom payment करने के बाद जो बिल ऑफ एंट्री है वो वापस से किसको रिटर्न कर दिया जाएगा, इंपोर्टर को, ठीक है। क्या हुआ इसमें, देखिए बेसिकली क्या हुआ, जो बिल ऑफ एंट्री हमने बनाया, बना के जो कस्टम ऑफिसर है उसको दे दिया। कस्टम ऑफिसर ने उस बिल ऑफ एंट्री को क्या किया, अच्छे से उसकी केयरफुली उसको असेस किया, चेक किया, और उसको लगा कि भी हाँ, और उसके बाद उसने उसको चेक करने के बाद फिर उस पर जो कस्टम ड्यूटी है उसको कैलकुलेट किया। कस्टम ड्यूटी कैलकुलेट करने के बाद फिर जो बिल ऑफ एंट्री है वो किसको दे दिया गया, अप्रेज ऑफिसर को दे दिया। अप्रेज ऑफिसर ने बिल ऑफ एंट्री लिया और फिर उसने जो गुड्स है उसकी चेकिंग की, और अब वह अगर सेटिस्फाइड है तो फिर उसने क्या कर दिया, जो इंपोर्टर है उसको बिल ऑफ एंट्री दे दी, और जो इंपोर्टर है उसने क्या कर दिया, जो कस्टम पेमेंट है वो कर दी। अब जो बिल ऑफ एंट्री है उसको लेके अब <clears throat> जो इंपोर्टर है वो कहाँ पे गया, डॉक ऑफिसर्स है जो, ठीक है, डॉक अथॉरिटीज है उसके पास गया, और फिर वहां पे उन्होंने फिजिकली जो आपका सा, जो सामान था, ठीक है, उसका एग्जामिनेशन किया, उसको चेक किया फिजिकली, और सब ये सब होने के बाद, देखने के बाद कि भी हाँ भाई सामान सही है, और बिल ऑफ एंट्री दिखा के फिर बाद में जो डॉक ऑफिसर है, ठीक है, अथॉरिटी है, उन्होंने जो वो गुड्स है उसको दे दिया, किसको, इंपोर्टर को। अभी गुड्स है वो अपना घर लेके आ सकता है। इन केस अगर हमारा वहाँ पे ये क्या बोलते हैं, इंपोर्टर है या फिर एजेंट है, अगर उस टाइम पे अगर ये प्रेजेंट नहीं है, ठीक है, जब ये फिजिकली एग्जामिनेशन हुआ गुड्स का, तो फिर उस केस में क्या होगा, जो सामान होगा जो बॉन्डेड वेयर हाउसेज है ना वहां पे रख दिया जाएगा, और फिर बाद में जो इंपोर्टर है उसको कलेक्ट कर लेगा। तो ये बेसिकली हमारा क्या है प्रोसेस रहेगा, किसका, इंपोर्ट का, ठीक है। अगर आप इंपोर्ट करना चाहते हो, अगर हम इंपोर्ट करना चाहते हैं तो भाई ये सारे के सारे टेन स्टेप है, ये हमें फॉलो होंगे, करने पड़ेंगे, और तब जाके जो गुड्स है वो हमारे पास आएगा, ठीक है। तो इसी के साथ ही आप लोगों का जो चैप्टर इंटरनेशनल बिजनेस कंप्लीट हुआ, और आपकी जो Business Studies है वो भी कंप्लीट हुई।
तो आपने मेरे साथ ज़रूर की होगी, ठीक है। और अगर आपने नहीं किया अभी, कुछ बच्चे अगर बाद में यहाँ पे लेट बाद में जुड़े हैं तो भी वे आप जो प्रीवियस वीडियो है उनको फॉलो कीजिए और अपना सिलेबस उसको कंप्लीट कीजिए। मे भी आपके 15 फरवरी से आप लोगों के एग्जाम है, वो काफ़ी सारे स्टेट्स में 15 फरवरी से जो एग्जाम है वो स्टार्ट होने जा रहे हैं, ठीक है। और जिन बच्चों के मार्च में है तो उनके पास तो टाइम है, तो भी वे भी अपनी तैयारी कर सकते हैं, अभी भी टाइम है उन लोगों के पास से। तो चलिए अभी अब हमारा जो नेक्स्ट स्टेप रहेगा वो Business Studies को ही अभी हम लेंगे और जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, कि भाई ये क्वेश्चन तो डेफिनेटली आपका एग्जाम के अंदर आएगा, तो वो मैं आप लोगों को कराऊंगी। तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आपका कोई भी कैसा भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में पूछ लेना, मैं रिप्लाई करने की पूरी कोशिश करूंगी। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। All the best, thank you.